साथियों इस नए संसद भवन में जो पहला सत्र हुआ था उसके आखिर में इस संसद ने एक बहुती गर्मा पूर्ण फैसला लिया था और वो फैसला था नारी शक्ति बंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जन्वरी को भी हमने देखा किस प्रकार से देश ने कर्तव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावर्य को नारी शक्ति के संकल्पति शक्ति को अंभर दिया और आज बजेट सत्र का आरम्भ हो रहा है तब राश्पति द्रवपति मुर्वुजी का बारदर्शन और कल निर्मलाज सितारामन जी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से ये नारी शक्ति के साक्षात्तार का परव है साथियों मैं आशा करता हूँ कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में सबने अपना अपना कारिय किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतन लोक्तांत्रिक मुल्यों का चीर हरन करते हैं ऐसे सभी मानिय संसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मनिरिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसद ये छेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा जिनोंने इतना हुरदंग हो ला किया होगा लेकिन विरोध का स्वर्थ तीखा क्यों नहों अलोचना तीखी से तीखी क्यों नहों लेकिन जिसने सदन में उत्तब विचारों से सदन को रभानमित क्या होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनों में भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारिख बन करके उजागर होगा और इसलिए जिन्होंने भले विरोगता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभागा दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हितों का कंसन दिखाया होगा हमारे खिलाब तीक्य सित्खी प्रतिक्या की होगी उसके बावजुद भी मैं अवश्य मानता हूँ कि देश का एक बहुत बड़ा वर्ग लोग तंत्र पेमी सभी लोग इस वहवार की सराना करते होंगे लेकिन जिनोंने सिर्फ और सिर्फ नकारात्वक्ता, फुर्दंग, शरारत्पूने वहवार ये जो किया होगा उनको शायदी को याद करे लेकिन अब ये बजेट सत्र आउसर है पश्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्पिन छोड़ने का भी आउसर है तो मैं असी सभी मान्य साउसदों से आगर करूंगा कि आप इस आउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हीत में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को देए और देश को भी उत्साव और उमंग से भर देए मुझे भी स्वास है आप तो जानते ही है कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्वा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपको समख्ष लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्नमंत्री निर्वना जी हम सब के सामने कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश नित्य प्रजटी की नई ने उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है सर्वस परसी विकास हो रहा है सर्वांगिन विकास हो रहा है सर्वस समावेशक विकास हो रहा है यह यात्रा जनता जनारदन के आशिरवाद से बिरन पर बनी रहेगी इसी विश्वास के साथ फिर आप सभी को मेरा राम राम मेरा रहा है